आई आज के इस वीडियो में जानते हैं Unethical का मतलब उसकी प्रोनांसियेशन और साथ में देखेंगे कि हम Unethical Word का सेंटेंस में इस्तिमाल कैसे कर सकते हैं तो Unethical की प्रोनांसियेशन होती है Un Un-E-T-H-E-T-I-C-A-L-K-A ये ethical का opposite होता है जिसका मैंने वीडियो बनाया है और मैंने link description में share किया है आप चाहें तो देख सकते हैं unethical के synonyms या समानात शब्द होते हैं corrupt भ्रष्ट होना, illegal अवेद, improper गलत काम करने वाला, unfair अन्याइपून काम करना, unprofessional और व्यवसायक काम करना unethical का मतलब होता है if you describe someone's behavior as unethical, you think it is wrong and unacceptable according to a society's rule और people's belief अगर आप किसी के व्यवहार को unethic बताते हैं तो इसका मतलब है कि आपको लगता है कि यह समाज के नियमों या लोगों की मानताओं के अनुसार बिलकुल गलत और अस्विकार है morally unacceptable को हम unethical कहते हैं यानि नेतिक रूप से जिसे स्विकार नहीं किया जा सकता उसे unethical कहा जाता है आए तो कुछ sentence examples लेखते हैं unethical words से I disapprove of their unethical actions I disapprove of their unethical actions मैं उनकी बेमानियों को अस्विकार करता हूँ It would be unethical to carry out such experiments on animals It would be unethical to carry out such experiments on animals जान्वरो पर इस तरह के प्रयो करना अनेतिक होगा It is simply unethical to promote and advertise such a dangerous product इस तरह के खतरनाक उत्तात का प्रचार और विक्यापन करना unethic है यानि morally बिलकुल गलत है तो simple शब्दों में unethical का मतलब होता है जब कोई चीज बिलकुल unethic है यानि के morally incorrect है सिद्धांद के खिलाफ है किसी के principles के खिलाफ है या बैमानी से करी जाने वाली चीज को हम unethical कहते है अब आपकी बाली नीचे कमें आप अनथिकल वर्ट से संटेंस बनाकर बताएं